नमस्कार, प्रेरणा में आपका स्वागत है। मैं हूं रामवीर श्रेष्ठ और प्रेरणा में आज हम बात करेंगे विरासत की। विरासत को लेकर प्रेरणा 2020 ये कॉन्क्लेव नोएडा में 7, 8, 9 फरवरी को आयोजित हुआ और इसमें ये समझने की कोशिश की गई कि बीते बहत्तर सालों में हम अपनी विरासत को कैरी भी कर रहे हैं कि नहीं, या हम उसे छोड़ते जा रहे हैं, या हम उसमें कुछ जोड़ रहे हैं। और इसी सबको समझने के लिए हमारे साथ जो मेहमान आज हैं उनका तारुफ मैं आपसे कराता हूं। हमारे साथ श्रुत डॉक्टर श्रुति त्रिपाठी हैं। आप अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में प्रोफेसर हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ डॉक्टर सुनीता जेटली हैं, आप बायोमेडिकल में प्रोफेसर हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और हमारे साथ डॉक्टर नीलम हैं, अंग्रेजी की प्रोफेसर हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। डॉक्टर श्रुति, हम इस बात को यहाँ से शुरू कर सकते हैं और शायद इसलिए भी शुरू कर सकते हैं कि आज का जो पैनल है वो पूरा का पूरा पैनल जो है वो नारी शक्ति से का है। आ, इस विरासत में कहा जाता है कि माँ कहीं ना कहीं जो है जननी तो होती ही है, उसके आगे भी वो कैरी करती है। एक दक्षिण भारत के सज्जन हैं, उन्होंने कहा कि जब माँ गाय को अर्घ देती है, गाय की रोटी निकालती है, तुलसी को अर्घ देती है, सूरज को अर्घ देती है, उन वैल्यूज़ का को अपनी प्रैक्टिस का हिस्सा बनाती है, तो बालकों को वो सिखाना नहीं पड़ता, वो लाइफ, उनकी लाइफ ही उनका मैसेज हो जाती है। क्या कहेंगे आप?
जी, मैं तो कहूँगी माँ का जो रोल है वो लाइफ लॉन्ग लर्निंग जिसको कहते हैं कि जीवन के साथ साथ आप उस कल्चर को, आप उसकी विरासत को जो आपने अपने परिवार में देखा है उसको आप बढ़ाते हैं। और माँ की जो भूमिका होती है वो आ, बड़ा मुश्किल है शब्दों में बयां करना, क्योंकि वो आपके हर आपके हर आचरण, हर व्यवहार में वो कहीं ना कहीं परिलक्षित होती है। तो हम जो देखते हैं आत्मसात करते हैं, और कई बार तो हम जो सीखते हैं हमें पता भी नहीं रहता है कि हम उस चीज़ को आत्मसात कर चुके हैं, क्योंकि वहाँ पर हम जो अपने परिवार में देखते हुए आए हैं।
बिल्कुल, क्योंकि माँ तो मैसेज दे चुकी होती है।
जी, माँ को, माँ ने जो मैसेज दिया और हम बच्चे भी बहुत ध्यान से उन चीज़ों को देखते हैं, परखते हैं और समझते हैं, और किन किन व्यवहार में और किस तरह से वो आएगा सामने, ये भी हम उसका कह कह पाना या उसका आकलन कर पाना बड़ा मुश्किल का।
लेकिन एक अलग फैशन चला और वो भाषा के साथ चला या जैसे भी, और फैशन ये चला कि महिलाओं ने ही वैल्यूज से अपने आप को दूर करने की कोशिश की, और जब उन्होंने ही दूर करने की कोशिश की तो उसी तरह का मैसेज परसीव किया बच्चों ने, और हम एक नई जनरेशन देख रहे हैं जो अपनी जड़ों से कटी कटी सी है। कटी भी है कि नहीं कटी है, ये भी हम आपसे जानेंगे।
देखिए, मैं ना अक्सर अपनी बेटी को एक बात बोलती हूँ कि हम अपने माँ बाप से भी डरते थे, डरते नहीं थे मतलब उनका अनुसरण करते थे, और आज हम अपने बच्चों से भी डरते हैं।
बिल्कुल। वाह।
कहने का मतलब ये है कि जो हमारी पीढ़ी है, हमारी पीढ़ी वो अभी भी उस विरासत के साथ जुड़ी हुई है, संस्कारों के साथ जुड़ी हुई है, और उन संस्कारों को क्योंकि वो उनके अंदर निहित हैं तो उनके दिनचर्या में दिखती हैं और उनके बच्चों को भी दिखती है। मगर ये जो बच्चे हैं आजकल के, वो इधर भी झुकाव रखते हैं जो अपने माँ बाप को देखते हैं, आचरण जो देखते हैं, और दूसरी तरफ जो आज वो सोशल मीडिया से अट्रैक्ट हो रहे हैं और उनसे जो सीखने की कोशिश करते हैं, जो पास पश्चिमी सभ्यता से सीखने की कोशिश करते हैं, वो उन दोनों के बीच में झूल जाते हैं। मगर मुझे बीरबल की वो बात याद आती है कि जब आप बहुत दुख के समय में होते हो ना, तो आप अपनी मातृभाषा में बोलते हो।
क्या बात।
तो उस समय वो बच्चा जो अपने इस पीढ़ी के संस्कारों को समझता है वो उसमें दिखाई देती हैं, मगर जैसे ही वो अपने पीयर ग्रुप के पास जाता है, अपने दोस्तों के बीच में होता है, तो उसे लगता है कि अगर वो पाश्च्य पाश्चात्य संस्कृति को को दिखाएगा तो वो ज़्यादा ऊंचा दिखा, अपने आप को ऊंचा दिखा पाएगा। मगर वो वैल्यूज़ मुझे नहीं लगता ख़त्म हुई हैं।
बिल्कुल। डॉक्टर नीलम, एक बात और भी है, आप क्या कहेंगी जब से ये मोबाइल हमारे बीच में आया है, मैं परिवार की बात करूं स्पेशली, आपके घर में अगर चार पाँच छः सात लोग हैं, ऐसे में ये ये जो फ़ोन है, हम कहते हैं कि हमारी विरासत में भाव भी एक बड़ी बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ है, ये भाव भूमि कही जाती है वैसे भी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
क्या उन भावों की अभिव्यक्ति के लिए जो समय होना चाहिए, उस समय को ये जो साधन है, ये जो टूल्स हैं, ये उसे कट करते हैं?
आ, बहुत ही सटीक और बहुत ही सही प्रश्न आपने पूछा है कि जो सोशल मीडिया है जो हम इस्तेमाल करते हैं आजकल, हम जिस युग में रह रहे हैं वो इन्फॉर्मेशन का युग है।
सब दूसरी दुनिया से जुड़े हुए हैं और अपनी दुनिया जो है वो मिस है।
बिल्कुल, वो एक उन्होंने अपना एक अलग वर्ल्ड बना लिया है, लेकिन कहीं ना कहीं हमको भी लगता है कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम ही उसके लिए उत्तरदायी हैं या ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि जो हमारी भारतीय सभ्यता व संस्कृति रही है वो संयुक्त परिवार की रही है, लेकिन चूँकि अब हस्बैंड वाइफ दोनों ही जॉब करते हैं और दोनों अब न्यूक्लियर फैमिली में रह रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में जब बच्चा पैदा होता है तो उसको एक बहुत एग्जाम्पल, छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको दे रही हूँ, तो उसको शांत करने के लिए हम उसको मोबाइल थमा देते हैं जो एक नवजात शिशु होता है, और कुछ दिनों बाद फिर हम ही कहते हैं कि मेरा बच्चा तो बहुत स्मार्ट है, वो देखो कंप्यूटर का और इसका मोबाइल कितने अच्छे से हैंडल कर रहा है।
बिल्कुल।
लेकिन जो मोरल वैल्यूज़ हम उसको देना चाह रहे हैं, क्या वास्तव में हम उसको वो दे पा रहे हैं?
जो लोरी गानी चाहिए थे।
लोरी तो वो व्हाट्सएप के थ्रू नहीं सुन सकता है, या जो एक माँ माँ शब्द ये हमारे भारतीय संस्कृति में है।
बिल्कुल।
अगर आप पाश्चात्य संस्कृति में जाएंगे तो वहाँ आपको मदर या मोम मिलेगा।
मशीन से सीखना मुश्किल है, कॉपी करना आसान है, और शायद वो कॉपी ज़्यादा कर रहे हैं। डॉक्टर साहब,
देखिए, मशीन से दोनों चीज़ें कर सकते हैं बच्चे, मगर क्योंकि उनके पास, उनके माँ बाप के पास समय का अभाव है, तो उनको उनको मोबाइल से क्या सीखना चाहिए वो वो समझ नहीं पा रहे।
सीख भी सकते हैं। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
मगर कॉपी करना चूँकि आसान है तो वो आसान चीज़ अपना लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं और उसके द्वारा अपने आप को प्रोजेक्ट करने की कोशिश करते हैं कि हमें भी बहुत कुछ आता है।
हम्म। आता है। हम्म। और एक बात यहाँ से निकल करके आई कि महिलाओं को अपने अधिकार मालूम रहने चाहिए। कर्तव्य तो वो करते आ ही रही हैं, और अगर उसमें कहीं कोई भूल पड़ी है तो कर्तव्यों की भी उतनी ही सीख जरूरी है। अधिकार और कर्तव्यों का यह संतुलन विरासत को आगे बढ़ाने में महती भूमिका निभा सकता है। फिलहाल रामवीर श्रेष्ठ को इजाजत दीजिए, फिर मिलेंगे। नमस्कार।